हाई एवरिवन जेसी कृष्णा राधे रादे हरर महादेव अर्मिसरला इंटीट टारो रिड़ा में फिर से एक रिडिंग लेकर आ गई हूँ आप सबी को पता है आप देशेन एकाधशी है तो यहाँ पर मैं आज कृष्णा जी के ही मैसेज लोगी कि वो क्या मैसेज देना चाहते हैं आपको वो क्या बताना चाहते हैं ठीके और कलेक्टिव डिंग के टामबर्स डिंगे आप कभी बी जब जब भी आपके साम नहीं है जनल ओपन होता है जब भी आती है तो common करने के अब सबीकामिका मैं दिल से शुक्रियादा करना चाहती हूं और जिसे भी परसंट रही चाहिए मैंने अपना वर्टसप नंबर डिस्किप्सम बॉक्स से मेंशन कर रखा है तो वहां से आप देख सकते हो ठीके तो यहां पर कृष्णा जी एका दर्शी पर क्या संदेज देना चाहते हैं क्या ब्लासिंग्स है जो कि आप सपी के लिए तो मैं रिडिंग स्टार्ट करती हूं और जिसे भी रिडिंग चाहिए मैंने अपना वर्टसप नंबर डिस्किप्सम बॉक्स में मेंशन कर रखा है तो एका दर्शी पर देवशायन एका दर्शी पर कृष्णा जी आपको आने वाले समय से किसे से से कर रहे हैं और किसे सुरक्षित कर रहे हैं थैंक यू कृष्णा थैंक इस सो मच हरे किष्णा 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 हरे हरे बहुत पॉजिटिव आरे मुझे यहां पर बहुत ही जादा ठीक है हरे कृष्णा किष्णा किष्णा आने वाले समय में आप जो भी कारी करोगे ठी आपको 101 परसेंट आपको बहुत सक्सेस मिलेगी अपको शफलता मिलेगी वीचर में आप कुछ भी करोगी उसमें आपको आपका आपका जो भी आप हाड रख करोगे उसमें आपको बहुत ही जैसे उम्मेद से से ज्यादा आपको result मिलेंगे थैंक्यों कृष्णा थैंक्यों कृष्णा थैंक्यों कि सो मच यहां पर इस विजन ओके ट्रस्टिंग हैवन देखो कृष्णा जी आपको सबसे पहले यहां पर यही मैसेस देना चाहते हैं कि आपको डरने की या गवराने की जरुरत नहीं है ठीके बिल्कुल भी किसी भी तरीके से आपको गॉल टो एक्शन बिल्कुल भी यहां पर क्यों कि क्या बताना जाते हैं आपको कि यहां पर आर्केंजर मारकल उनकी इस्प्रेट्स यहां पर आपकी इर्दकीर थें आप अखेले नहीं हो ठीके फ्यूचर में आप यहां पर बोला जारा आपके अंदर अभी तक पास्ट म किसी चीज़ को लेकर आप आपके अंदर डर था बहर था और उन सब चीजों के कारण आप मुझे से लगरा कुछ एक्शन नहीं ले पा रहे थे यहां पास्ट की उर्जा पास्ट में आपको बहुत ज्यादा मतलब एक दबाव फील होता होगा और बहुत ज्यादा आपको ब्लॉक के आपको ऐसे लगते होंगे कि नहीं मैं इस काम को नहीं कर सकता हूँ यहां मैं नहीं कर सकता हूँ यह confidence भी हो सकता है यह डर भी हो सकता है आपके अंदर यहां पर ठीके तो यह सारी चीज़े जो आपको success की तरफ या सफलता की तरफ जाने से रोकती थी तो सबसे बड़ी बात यहाँ पर उन सब चीजों को आप रिलीज कर रहे हो ठीक है और फ्यूचर में आप जो करने वाले हो अभी तक मुझे इसा लाग रहा कि पास्ट में जो कुछ भी कर रहे थे यह एक आपका डर था जो अभी तक आपके साथ चल रहा लेकिन फ्यूचर में जो होगा महसूस होगा कि आप अकेले नहीं हो ठीक है आपकी पूरी टेम कृष्णा की पूरी टेम और एंचल्स यूनियर्स इस्प्रिट्स आपके साथ में यहां पर लगी हुई है तो सिर्फ आपको यहां पर यही बोला जा रहा है कि फ्यूचर में आप जैसे यहां पर आप आपको उन्र है और इस्पेशली यहां पर आपके पास डिवाइन लव डिवाइन हीलिंग की उड़ जाए यहां पर तो अभी तक यह इस कार्ट से मुझे ऐसी फिलिंग्स आ रही कि एक बहुत सौंधी सी एक प्रेम वाली उड़ जा है आपके अंदर एक डिवाइन लव है आपके अंदर यहां पर और जिसे तीन नमबर काफी आपके लिए बुशुब आपके लिए मिलता होगा सूब संक जब भी आपको डिपल 7 या countaya टरफन ही या आपको बताना चाहते हैं कि उन्होंने केसे आपको सुरक्षित कर रहा है कौन आपको सुरक्षित कर रहा है ठीक है भविश में क्योंकि फ्यूचर में आपकी अभी तक आपने जैसे बाउंडरी सेट कर रही थी ठीक है तो आप अपनी बाउंडरी को कट कर रहे हो ठीक है क्यो वो सब light में convert हो चुका है आपकी ठीक है अभी तक past में आपको क्यों success अफलता नहीं मिली क्यों आपका प्रेम नहीं मिला क्यों आपको आध्यात्मिक जर्णी में इतना struggle करना पड़ा क्योंकि आपके अंदर एक darkness थी एक अंदकार था ठीक है आपके अंदर एक ऐसी एक ऐसी उ लेकिन यहाँ पर आपके अंदर का अंदकार है वो खतम हो रहा है ठीक है और आपके अंदर एक divine उर्जा है divine लव है वो प्रवजलित हो रही है जिसे आपका यहाँ पर कुछ चीजे ऐसी हैं जिसकी कोई सीमा नहीं है उसकी कोई boundary नहीं है especially यहाँ पर आपका प्रेम आप ए जैसा लग रहा है कि मदर माया मारिया यहाँ पर जैसे जैसे अच्छ जाते होगे आप यहाँ पर ठीक है तो यह एक ऐसी उर्जा है आपकी कि जहां पर यहीं सब चीजे अब इसकी कोई boundary नहीं है कि कृष्णजी आपको यहाँ पर यह भी बताना चाहते हैं कि अगर अभी तक आपकी भक्ती मार्ग में या आप मंदी चर्च जाने में अभी तक आपके उपर काफी burden रहता था stress लेता था यह boundary आपकी set कर रही थी कि यह नहीं करना है ऐसे करना है आपको तो वो सब यहाँ पर release हो रहा है आपका ठीक है future में आप बहुत safe हो और कि कौन safe कर रहा है आपको angel spreads ठीक है तो आपके लिए बोला यहीं जा रहा है कि action आपको action लेना है क्योंकि future आप यहाँ पर future जो आने वाला है आपका उसमें कोई आपका कोई boundary आपको set नहीं करनी है या कोई आपकी boundary कोई दूसरी set भी नहीं कर सकता आप आजाद हो क्योंकि आपने अपने अंदर के अंदकार को खतम कर दिया है और आपने अपने अंदर की रोशनी को प्रकाश को यहाँ पर जाकरत कर लिया है ठीक है और जिसकी वज़े से आपने अपनी हर चीज को आपने release यहाँ पर कर दिया है ठीक है आपको बोला यही जा रहा है कि आपको हमेशा ऐसे मार्गर पर रहना है जहाँ पर आपको let go करते हुए माफ करते हुए आगे बढ़ना है और आपका आप चाहते क्या हो ठीक है सिर्फ उसी चीज पर आपको focus यहाँ पर रखने की जर्रत है और action लेने की जर्रत है यहाँ पर future आपके लिए बिल्कुँ safe है सुरक्षित है जहाँ पर कोई आजाद कोई boundary नहीं आजादी हो बिल्कुँ safe हो और सुरक्षित हो चीक है तो यह एक कृष्णा का message आ रहा है आपको यहाँ पर कृष्णा जी आपकी बहुत सारी विश भी पूरी करने वाले है और अभी तक जो विश पूरी नहीं हो यह आपकी यह एक message है कि future में आप बिल्कु safe हो सुरक्षित हो और यहाँ पर सिर्फ आपको जो भी आपकी खुशिया है जो भी आपके dream से उसके उपर आपको action लेने के लिए बोला जा रहा है ठीके जिसकी वज़े से आपके सपने पूरी होंगे आपकी wish यहाँ पर पूरी होंगी कृष्णा जी तो वो opportunities blessings आपको दे रहे है ठीके तो यहाँ पर आपके लिए बोला यही जा रहा है कि अपनी intuition के उपर believe करो अपने intuition के उपर विश्पास करो ठीके कि आप यह काम कर सकते हो आप यह कर सकते हो ओके यहाँ पर कृष्णा जी आप यह आपको पता हो या ना हो आपके अंदर unconditional प्रेम है love है यहाँ पर आपका हिर्दय बहुत soft है बहुत मासुम हो आप यहाँ पर ठीके तो यहाँ पर बहुत कुछ चीजे ऐसी हैं अगर आप दूर हो किसी से ठीके उसकी वज़े से आप अपने आपको मतलब कुछ healing वाली उर्जा आ रही है कि किसी से दूर थे आप तो वो आपकी दूरिया नजदी के आपको तबदिल होने वाली है और आपकी जबजस्त healing हो रही है ठीके तो यहाँ पर बोला जा रहा है कृष्णा ची यहाँ पर यह भी बोल रहे हैं कि यहाँ पर आपकी relation में भी harmony आ रही है और आपके career में भी बहुत opportunities blessings आ रही है ठीके यह इसके बदोलत इसके आधार पर आप अपने future में उस खुशी को महसूस करोगे उस उस प्रेम को आप महसूस करोगे जो अभी तक आप अपने आपको शायद अगर यह wish आपकी पूरी होती है यह सपने आपके पूरे होते हैं तब ही आप अपने आपको complete या पूर्ण होता हुआ आप दीख सकते हो और वही सब चीजे कृष्णा जी आपको future में देने वाले हैं ओके तो यह एक message था आपके लिए और यहाँ पर laziness कृष्णा जी अब आपको यहाँ पर बोल रहे है कि बहुत हो गया आराम ठीके बहुत हो गया मटर गस्ती तो आपको उस जोन से आपको निकलने की जरुरत है और बहुत आपको जो क्या चाहिए आपको future आपको कैसा चाहिए हाँ उसके लिए बोला जा रहा है कि उसके लिए आप action लो वो blessings आ रही है action कहा लेना है तो यहाँ पर वो blessings आ रही है आपके लिए आपकी यहाँ पर बोला यही जा रहा है कि आपको कुछ opportunities मोके आफसर आपको दिये जा रहे हैं आपकी तरफ आ रहे हैं तो उसके लिए आपको ready रहना है ठीके लेजिनेस से काम नहीं चलता है action वाली उर्जा में आपको रहना है क्योंकि future में आपको बहुत ज़ादा आपके लिए ऐसा समय है कि जहां पर आपको किसी भी चीज़ का wait नहीं करना पड़ेगा किसी भी चीज़ का आपको इंतजार नहीं करना पड़ेगा conscious यहां पर आपको यह अपने सबकॉंसेस माइंड पर जिसे उस चीज़ के उपर फोकस यहां पर करने की ज़रत है ठीक है कि वह क्या messages दे रहा है क्योंकि आर्केंजर माइकल ओके कहां से messages देंगे आपके माइंड के थ्रू अपने आपको जितना पीस में रखोगे शांती में रखोगे आप उनकी blessings को उनकी guidelines को उतना ही follow कर पाओगे ठीक है यह एक message है आपके लिए and future में आप अपने आपको बहुत भरा हुआ सा महसूस करोगे कि आप अपनी life में वो कर रहे हो जहां पर काफी time से आपको मिल नी रही थी और उसके मिलने से आपकी पूर्ती हो रही है ठीक है मुझे इसा लग रहा है न कि आप अपने आपको अंदर तक भरा हुआ देखोगे जिसे आप अभी तक खाली थे ठीक है तो future में आप भरते हो मुझे यहां पर नजर आ रहे हो possibilities अगर किसी को लग रहा है यहां पर कि यह possible नहीं है जो कुछ future में होने वाला है आपके साथ में तो हर चीज possible है हर चीज possible है लेकिन वो कब है आपके लिए guidelines निकल रही है कि जब आप action लोगे अगर आप यह सोच रहो कि मैं यह सा नहीं कर सकता ऐसा नहीं हो सकता तो भई action लो अपने comfort zone से बहार निकलो ठीक है सब कुछ possible है अपने उपर विश्वास करो बेशक आपको मलब इस रस्ते से पड़ेगा ठीक है लेकिन आपके लिए बोला भी यही जा रहा है कि कृष्णा आपके साथ है एंजल्स आपके साथ में हैं यहां पर किस चीज से डर रहे हो और क्यों डर रहे हो और जो काम आप करोगे कृष्णा जी वहां से आपको यह जो कुछ भी कर रहे है कृष्णा में आपको पता चलेगा, अभी आपको नहीं पता चलेगा, अभी तो आपको ऐसे लग rifaha होगा, इतना मुश्किल रस्ता है, कैसे होगा, बहुत परिशानी आएगी, बहुत अर्चन bin, आएगी, मैं फेस नहीं कर पाऊंगा, या मैं इस काम को नहीं कर पाऊंगा, तो यहां पर सब possible है आपको सिर्फ क्या करना है आपको जो अच्छिव करना है ठीके आप अपने आपको बस उस लक्ष पर आप निगाहें गार कर रखो उस लक्ष को देखो आप यहां पर बस उससे नहीं भटकना आपको और किष्णा जी आपको बताना चाहते हैं कि एक्षन लो उस चीज में मैं तुम्हारे साथ हूँ क्योंकि वही आपकी एक्षन में खुशी वही है ठीके हर चीज पॉसिबल है इगल इगल की कैसी नजरे होती है वो मतलब बहुत जहां से देखकर भी ठीके वो जैसे केते हैं कि शिकार उसको शिकार करना है तो वो शिकार को चक्मा देता है वो शिकार को ये दिखाता है कि मैं तुम्हें नहीं देख रहा मैं किसी और को देख रहा हूँ और वो शिकार पर जाकर जपट्टा मारता है बस उसी उसमें रखना है आपको अपने आपको कुछ भी करो आप दिन चरिया कुछ भी करो लेकिन अपने लक्ष को मत भूलो कि एक्चुल में आप करना क्या चाहते हो और फ्यूचर में आप जो भी आपको इसा लग रहा है उस सब पॉसिबल होता हुआ आपको नजर आएग जो भी आपका समय था यह आपकी एक ऐसी उरजा है जहाँ पर आप अपने आपको मतलब यही से तो टूटे हो बिकरे हो आप यहाँ पर लेकी जो आपकी कमजूरी थी ठीक है जो आपकी कमजोरी थी कहीं न कहीं उसमें आपके दुख दर्द थे लेकिन यहीं कमजोरी आपकी ताकत बन रही है और यहीं से आपका सुख भी आपको मिल रहा है देखो जो दुख होता है हमारा उसी में सुख चुपा हुआ है और जो सुख है उसी में ही दुख चु लेना है ठीके अपने सपनों की तरफ यहां पर बढ़ना है और यहां पर दड्रीम आप क्या चाहते हो आपके ड्रीम है ना कृष्णा जी वही पूरा करना चाहते हैं यह कृष्णा का संदे से कि आपके वही ड्रीम वह पूरा करना चाहते हैं लेकिन उसके लिए आपको एक् ठीके और मुझे इसा लग रहा है ना कि किसी से दूर हुए हो आप यहाँ पर तो किसी का रियूनियन भी है फीचर में आप एक से दो होगे और मतलब आप अपने आपको किसी भी चीज़ से वंचित नहीं पाऊगे ठीके आपको इसा फील होगा मैसूस होगा कि मेरे पास क्या कृषणा जी आपको किसी नई आत्रा पर ले जाना चाहते हैं कुछ नया स्टार्ट करवाना चाहते हैं आपसे कुछ न्यों है जो आपकी life में आने वाला है और इसका connection आपके future से है ठीके इसका connection आपके future से क्योंकि यही से आपकी इसी जर्नी से आपकी खुशियां भी तो यहाँ पर जो भी आपका ड्रिम है ठीक है उसके लिए एक्षन लोग रस्ते अभी आपको एसे लग रहे हैं कि यह बहुत मुश्किल है लेकिन यह मुश्किल नहीं है ठीक है एक टाइम आएगा कि आप अपने आपको वहां देखोगे यह वो चीज़े हैं इंट्रिकेशन यास तक्रेटर क्योंकि कृष्णा जी आपको कोई बहुत बड़ी उपाधी कोई बहुत बड़ा आपको आपसे कुछ कराना चाहते हैं कृष्णा जी आपको देखो यहाँ पर बोला यही जा रहा है कृष्णा जी फ्यूचर में आपसे आप बहुत बड़ा कुछ क्रेट करोगे, इसके लिए आप डरो मत एक्षन लो, आप पूरे सेफ हो, सुरक्षित हो, ठीके, आप बहुत बड़े क्रेटर हो, आपको कुछ क्रेट करना है, आपको यहाँ पर आपका सोलर पेसे चक्रा, ठीके, वो आपका अक्टिव होने वाला है ठीक है और जिसकी वज़े से आपके अंदर एक confidence आएगा आत्मे विश्वास आएगा कि आप सेफ हो शुरक्षित हो और आप अपने future में कुछ ऐसा करोगे जिसमें आपको बहुत बड़ी success हो सफलता आपको मिलेगी क्योंकि future में आप यहां पर past में आपने बहुत तकलिफों का सामना करा है बहुत चीज़े past आपका बहुत गंदा था लेकिन future जैसे कि आपका इतना सा बुरा था तो future आपका इतना अच्छा है past में आप किसी तरीके से ब्लॉक थे अंदकार में थे यहां पर लेकिन future में आप देख रहे हो कुछ create कर रहे हो वो काम आप कर रहे हो जो आपकी लिए ना मुनकिन है मुझे इसा लग रहा है ना कि आप अपनी हर चीज को balance कर रहे हो future में इंग्यान energy को आप अपने आपको बहुत हर मतलब आपको बहली भाती पता है कि किधर जाना है क्या करना है और कैसे करना है बहुत इस पर चलो आथ्यात्मिक हो इसी लिए कृष्णा आपसे कुछ create करवाना चाहते हैं और future में आप उसमें आपको बहुत बड़ी success और सफलता आपको मिलेगी ओके डियर और यहाँ पर मैं चक्रा से लूगी थैंक्यू थैंक्यू सो मुच यहाँ पर rejection पास्ट में आपको किसी ने reject किया था ठीके तो इसके पीछे भी कृष्णा जी का ही मकसत था क्योंकि वो आपको किसी ऐसी जगे नहीं देखना चाहते थे कि जहाँ पर आप अपने आपको मतलब भूल जाओ ठीके या भूल जाओ या किसी ने आपको reject किया था सब अपने अपनी situation से ले लेना तो यहाँ पर rejection यहाँ पर वो चीज़े आपके उपर हावी हो रही थी ठीके यह किसी भी तरीकी negativity भी हो सकती है तो यहाँ पर separation यहाँ पर मतलब किसी से अलग होना शायद वो देखा नहीं जा रहा था आपसे या उस चीज़ को आप ले नहीं पा रहे थे वहाँ पर आप बहुत साथा कमजोर पड़े थे ठीके तो यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है कि अब आपको उस चीज़ से बाहर निकाला जा रहा है ठीके फ्यूचर में आप किसी भी किसी भी rejection से नहीं गुजरोगे किसी भी failure से नहीं गुजरोगे यह पास्ट की उर्जा है आपकी पास्ट में आपने आपको बहुत compromise की उर्जा आ रही है यहाँ पर कि आपने कृष्णा जी ने आपको देखा है कि आपके अंदर एक बहुत डर था आप easily बहुत जल्दी किसी से भी आप डर जाते थे और आप अपनी चीजों को शेर करते थे जैसे एक example कि आपके साथ कुछ भी हुआ जैसे इस्प्रेचलेटी में भी आपको यहाँ पर आपके साथ ड्रिम आया या सपने आये या कोई कुछ जैसे इश्वर परमात्मा का कुछ ऐसा संदेश आया और आप डर गए तुरंत डर गए और आपने अपनी जो भी आपके साथ होता है ठीक है वो आपने शेर करा तो वो आपके लिए बोला जारा है अब आपको नहीं करने की जरुरत है ठीक है और यहाँ पर यह एक अंदकार ही था आपके अंदर तो आपने अपने उस अंदकार को खतम कर दिया है और इसी की वज़े से आप डरते भी थे तो वो सब चीजे गई है ठीक है यहाँ पर आपको किसी भी चीज में डोबने की जरुरत नहीं है अब आपको खुल कर बोलने की जरुरत है ओ ठीक है खृषना जी आपके लिए क्या कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं ठीक है और आप सेफ हो सुरक्षित हो आपसे रेजोनेट हो अगर होती है तो प्लीज लाइक कमें सिस्क्राइब और यंशी किष्ना राधे राधे हरहर महादेव